मेष राशि वालों के लिए 15 जनवरी से लेकर 21 जनवरी का समय कैसा व्यतीत होएगा, ये सप्ताह क्या सावधानियां बरतनी है और क्या विशेष उपलब्धियां मेष राशि को मिलने वाली है। मेरा यह राशिफल चंद्रमा के गोचर के आधार पे है और चंद्र राशि के आधार पे है। अगर आपका लग्न और चंद्र राशि एक है तो आप इसे लग्न के आधार पे भी देख सकते हैं। सूर्य का राशि परिवर्तन इस सप्ताह महत्वपूर्ण होने वाला है और सूर्य मकर राशि में प्रवेश कर रहा है। मकर संक्रांति भी है, सूर्य दिग्बली भी है। हालांकि मकर राशि में सूर्य अपने शत्रु की राशि में है, तो कहाँ रखनी है सावधानी। शुरू करते हैं मेष राशिफल। तो स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। चैनल पे आप मेरे आप न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने का सपोर्ट कीजिए। अब शुरू करते हैं मेष राशिफल। मेष राशि वालों के लिए ये सप्ताह देखें तो चंद्रमा का गोचर इनके स्टार्टिंग में धन भाव के अंदर रहेगा। उसके बाद ये चंद्रमा चले जाएंगे बारहवें घर में, खर्चे के घर में, और फिर ये आपके खुद के व्यक्तित्व में लग्न में आ जाएंगे। तो इस सप्ताह अगर मेष राशि की बात करें तो कुछ भी नया आप स्टार्ट करने की इस समय सोचेंगे। धन की स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। लाभ के घर में चंद्रमा चलेंगे स्टार्टिंग में, तो आय में आपकी वृद्धि होगी। हालांकि ये सप्ताह खर्चे भी लेके आएगा जो आपके परिजनों के ऊपर आपका खर्चा होगा। कुछ बड़ा बदलाव इस सप्ताह आने वाला है। संबंध भी आपके इस सप्ताह बेहतर होंगे और आप अपने पार्टनर के साथ कहीं जा भी सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम धन की स्थिति की। धन की दृष्टि से देखें तो ये सप्ताह बहुत ही अच्छा रहने वाला है क्योंकि आपके लाभ भाव के अंदर चंद्रमा चल रहे हैं, तो रुका हुआ लाभ आपको प्राप्त होएगा, आय में भी वृद्धि होगी। कोई बड़ा बदलाव भी हो सकता है, कुछ नया आप कार्य स्टार्ट भी कर सकते हैं और नया व्यापार व्यवसाय स्टार्ट कर रहे हैं तो आप उन सभी चीज़ों को सीक्रेटली कार्य करें, क्योंकि अगर आपने सीक्रेटली कार्य नहीं किया, अपने डॉक्यूमेंटेशन की सीक्रेट सीक्रेट नहीं रखी, तो हो सकता है आपका बाद में कुछ गड़बड़ हो जाए। तो बहुत ही सावधानी के साथ चलें। किसी भी प्रकार से धन का लेन देन अगर आप कर रहे हैं या ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो वहाँ आपको सावधानी रखना बहुत ही ज़रूरी है। वेडनेसडे को आपको विशेष सावधानी रखनी है इसमें, क्योंकि कोई भी आपका कोई गुप्त भेद है, कोई भी आपका जो आर्थिक रूप से कोई प्लानिंग है वो खुल सकती है और उससे आपको नुकसान हो सकता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बातचीत में अपने बहुत ही ध्यान से आपको बातचीत करनी है। सफलता हालांकि सप्ताह सफलता आपको देगा, परंतु फिर भी कुछ न कुछ चुनौतियां भी आएगी जिनका सामना आप बड़ी आराम आराम से करेंगे और आपकी अपनी आर्थिक स्थिति को आप मजबूत करते हुए चल रहे हैं। पारिवारिक स्थिति की बात करें तो परिवार में वातावरण अच्छा रहेगा और आप अपने पार्टनर के साथ कहीं शॉपिंग में, मॉल में या किसी तीर्थ स्थान पे आप घूमने के लिए जा सकते हैं, जहां आपका धन खर्च होगा और आप अपने पार्टनर के लिए जमकर खरीदारी भी करने वाले हैं। इस समय आपका जो धन है वो परिवार के ऊपर भी खर्च हो सकता है, परिवार के किसी सदस्य पे खर्च हो सकता है। आप अपने पार्टनर के घर जा सकते हैं या आप अपने स्वयं के माता पिता से मिलने के लिए भी जा सकते हैं। इस समय यात्रा होने का भी योग है और यात्राओं से आपको लाभ की प्राप्ति हो रही है।
इस सप्ताह अगर देखें तो 21 जनवरी को पुत्रदा एकादशी है। इस दिन आप चावल खाने से बचें और अगर आप अपने कोई व्रत वगैरह करते हैं पुत्र प्राप्ति के लिए तो आप अवश्य ही इस दिन व्रत रखें और 22 जनवरी को अवश्य ही चावल का आप सेवन करें, जिससे आपके जीवन में शुभता बनी रहेगी। पार्टनर से आपके रिश्ते अच्छे चलेंगे, फिर भी आप अपना तालमेल बना के चलें। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए ये समय थोड़ा सा भटकाव का है। उनको अपने लक्ष्य की ओर फोकस करना चाहिए। उनके जीवन में नई चुनौतियां आएंगी स्टडी से संबंधित, तो उनको एकाग्रता बहुत ही जरूरी है स्टूडेंट्स के लिए। जीवन में आप लोगों के मेष राशि वालों के अचानक से कोई बदलाव आएगा और कोई बड़ी जिम्मेदारी भी आपको मिल सकती है, तो उसके लिए आप तैयार रहें। अब तारीख के हिसाब से बात करें, 14 और 15 तारीख, फोर्टीन और 15 तारीख है। ये जो तारीख है यहाँ पे चंद्रमा चल रहे हैं आपके आय भाव के अंदर, तो ये दोनों तारीखें आपके लिए अच्छी है। आकस्मिक रूप से आपको अचानक धन प्राप्ति हो सकती है, कहीं से रुका हुआ धन भी मिल सकता है, कहीं आपने उधार दे रखा है तो वो भी आपको मिल सकता है और आप अपनी योजनाएं इस दिन चालू करते हुए दिखेंगे। आपके काम बनेंगे, कार्यों की रुकावटें भी आपकी दूर होएगी, तो बहुत ही अच्छी स्थिति है। अगर आप नौकरी में नहीं है तो नौकरी के लिए प्रयास करें, आपको रोजगार प्राप्ति या जॉब लगने की शुभ सूचना प्राप्त हो सकती है। अब बात करें 16 और 17 तारीख, 16 और 17 तारीख, ये जो दोनों तारीखें हैं, इस समय चंद्रमा चलेंगे खर्च के घर में। खर्च के घर में जब भी चंद्रमा चलते हैं तो खर्च अचानक से ही बढ़ता है। इस समय आपका अचानक से खर्चा बढ़ जाएगा। विदेश यात्रा की भी योजना बन सकती है। विदेश से संबंधित कार्य भी आपके हो सकते हैं। आप अपने निवास स्थान से दूर यात्रा कर सकते हैं और यात्रा आपकी मंगलकारी होगी, यात्रा में आपको लाभ होएगा। अगर आप घर से बाहर के कार्य करेंगे इस समय तो आपके कार्य बहुत ही अच्छी तरीके से संपन्न होंगे, परंतु घर के कार्यों में आप घर में रहे आप तो घर के सामानों पे चीज़ों को खरीदने में आपका पैसा व्यर्थ जाएगा। व्यर्थ तो नहीं जाएगा, जरूरी चीज़ों पे खर्च करेंगे, परंतु आपकी सेविंग खर्च होगी, खर्चा आपका बढ़ेगा। आप अपने परिवार के किसी सदस्य पे खर्च कर सकते हैं, दान पुण्य में भी आप खर्च कर सकते हैं, अपने माता पिता के ऊपर भी खर्च कर सकते हैं। ये समय इस टाइप का चल रहा है। इस समय ये भी संभावना है 16 और 17 को कि आपका इन्वेस्टमेंट कहीं गलत जगह पे हो जाए, तो कोई भी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बहुत ही सावधानी के साथ करें। धन का लेन देन अगर आप कर रहे हैं, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर रहे हैं तो बहुत ही सावधानी के साथ करें इन दोनों दिनों को। अब बात करते हैं 18 19 तारीख की। 18, 19, 20, 21, ये जो तारीखें हैं, ये तारीखें आपके मानसिक तनाव को कम करेगी। आपको कोई राहत भरी खबर भी मिलेगी, क्योंकि चंद्रमा आपके लग्न में आएंगे, लग्न के बाद वो धन स्थान में चले जाएंगे, तो धन का भी आपको लाभ होएगा, परिवार का भी साथ मिलेगा, कुटुंब का सहयोग मिलेगा। बस अपनी वाणी पे आप संयम बना के चलें।
ये बेहतर समय है चारों दिन। इस समय आपको कुछ न कुछ गुड न्यूज़ भी मिलेगी और कुछ न कुछ आपकी समस्या भी हल होएगी। बहुत ही अच्छे दिन है ये। इस समय आप एक ही काम करें, हनुमान चालीसा का पाठ आप लगातार करते रहें, क्योंकि मंगल आपकी राशि का स्वामी है और जो मंगल है उसकी स्थिति आपके लिए शुभ बनी हुई है। इस कारण से आपको मंगल के बीज मंत्रों का जाप करना चाहिए। साथ ही साथ पूरे सप्ताह का एक जो खास उपाय है वो आप अवश्य ही करें। इस सप, इस सप्ताह अगर देखें तो मकर संक्रांति भी आ रही है, तो मकर संक्रांति को आप तिल और मोटा आटा लें, कोई सा भी मोटा आटा ले सकते हैं और थोड़ी सी बूरा लें। इन तीनों को पीस करके, मिक्सी में पीस करके जहाँ भी चींटियाँ होती है पेड़ के आसपास, वहाँ आप इसको डालें। इससे आपको धन से संबंधित भी लाभ होएगा और भूमि भवन मकान से संबंधित शुभ सूचना आपको प्राप्त होएगी। साथ ही साथ गुरु के बीज मंत्रों का जाप करें, केले का पूजन करें और सबसे बेहतर उपाय पूरे सप्ताह का अगर आप ये कर लेते हैं तो बहुत ही आपको शानदार परिणाम प्राप्त होंगे। उपाय यह है कि आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अवश्य ही करें। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से गुरु जो आपके लग्न में आए हुए हैं उसके बेहतर परिणाम आपको मिलेंगे। क्या बेहतर परिणाम मिलेंगे? तीन बेहतर परिणाम मिलेंगे। एक तो आपका संतान सुख आपका बढ़ेगा, संतान प्राप्ति, अगर आप संतान प्राप्ति को इच्छुक हैं, विशेष करके पुत्र संतान प्राप्ति के लिए, तो आप गर्भाधान के लिए आप ट्राई कर सकते हैं। तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ और गुरु के बीज मंत्रों का जाप आप करते रहिए। संतान भाव पे गुरु की दृष्टि है जो आपको संतान का सुख देगी। दूसरा, आप अगर रिलेशनशिप में है तो आपकी रिलेशनशिप बेहतर होएगी। तीसरा, शिक्षा के लिए कहीं अच्छी जगह पे एडमिशन आप प्राप्त करना चाह रहे थे तो वो भी आपकी मनोकामना पूरी होएगी। अगली जो मनोकामना पूरी होएगी वो है कि भाग्य स्थान पे दृष्टि है गुरु की, तो भाग्य का आपको साथ मिलेगा। इतने सारे फायदे आपको होने वाले हैं। साथ ही साथ वैवाहिक जीवन भी सुख में होएगा। मेष राशि वालों के इस वर्ष शादी के भी प्रबल रूप से योग बने हुए हैं, इसलिए विष्णु सहस्त्र नाम के पाठ से आप जुड़े रहे हैं। तो ये मेष राशि वालों का राशिफल है साप्ताहिक। इस सप्ताह को और अधिक बेहतर बनाने के लिए मकर संक्रांति का एक खास उपाय है जो आप अवश्य ही करें। मकर संक्रांति के अंदर गुड़ और तिल के लड्डू किसी व्यक्ति को दान करें। साथ ही साथ आपके ऊपर शनि की साढ़े साती का भी प्रभाव आने वाला है, इस कारण से काले तिल का एक लड्डू बनाएं और उसमें गुड़ वगैरह मिक्स पहले से ही कर दें और भीतर एक आप उसके एक सिक्का अंदर रख दें, सिक्के को छुपा के रख दें और किसी ऐसे व्यक्ति को दे दें और दे करके तुरंत आ जाएं, पीछे मुड़ के न देखें। जैसे ही वो व्यक्ति सिक्का उसमें से उसको मिलेगा, अचानक से उसके धन प्राप्ति होगी और यही धन प्राप्ति की अनुभूति।